सिर्फ और सिर्फ इस अकेले वीडियो को में वो हर चीज बताई गई है वो हर चीज बताई गई है जिसको फॉलो करके आप आरो ए आरो दोहजार चॉबिस वाले एक्जाम को पहली ही अटेम्ट में क्वालिफाई कर सकते हैं और जो तरीका मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ बस उसी तरीके को पढ़ा कर उसी तरीके से कोर्स बना कर हमने इस बार 140 में से 97 कोस्चन फसाये थे आरो के एक्जाम में जिसको विश्वास नहों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रूफ वाला वीडियो भी ख्या ख्याल था क्योंकि यह newspaper leak हो गया था तो इस वाले paper को आप देखो गे तो इस paper को देखने से आपको पता चलेगा कि आरो का pattern पूरी तरीके से चेंज हो चुका है, अगर आप पुराने पैटर्न से पढ़ोगे, तो चाहें जितनी तयारी कर लो, आप आरो का एक्जाम निकाल नहीं पाओगे, बहुत सारे बच्चे, इस बार बहुत सारे लोगों के साथ में ऐसा हुआ, कि पूरे साल उन्होंने महनत तो आप से नहीं पढ़ेंगे, आप देख सकते हैं कि आप एक्जाम को सॉल्व नहीं कर पाएंगे, आप देख रहे होगे कि जादा तर कुष्टन इसमें आप कारण वाले, ये देखें, कारण वाले, इसमें आप देखोगे, 4 से 5 नए टाइप के कुष्टन का रेसियो बहुत पढ़ा दिया गया, दोस्तों चुकि हम लोग सिर्फ आरो का एक्जाम पढ़ाते हैं, इस वज़े से हमसे अच्छा एनलेसिस कोई नहीं कर सकता, अगर पूरे पेपर में 140 कोश्चन जो GS के पूछे गए हैं, उसमें अगर रेशियो वाइस देखोगे, तो केबल 60% कोश्चन ऐसे हैं, जो कि पुराने फॉर्मेट, यानि कि जिसमें हमें चार उप्षन, A, B, C, D, इन में से कोई एक सही करना होता था, यानि कि सिंगल उप्षन सही वाला कोश्चन 60% पूछे राते हैं, जो नए टाइप के कोश्चन साइट किये गए हैं, पहले वो 10% आते थे, लेकि पूछे जा रहें, यानि कि एक लिश्ट यहां दी होगी, एक लिश्ट यहां पर दे दिया जाएगा, और इसमें आपको क्रॉस मैच कराना होता है, कि कौन सा कोश्चन किस से मैच हो रहा है, दूसरा एक आता है कि क्रॉस मैचिंग वाला, यानि कि आपको दो लिश्ट दे दे दिया जाएगा, उसको बड़े छोटे काला नुकर, इस क्रम में उसको अरेंच करना होता है, इसके बात में सेम चीज़ वही, टाइम लाइन के हिसाफ से चीजों को अरेंच करना, मतलब इतियास की चार गटनाय दे दिगई, और कहा गया कि उसको टाइम लाइन के इसके बाद में multiple statement वाले question यानि कि A, B दोनों सही केवल A सही केवल B सही या A, B दोनों गलर या A, B, C तीनों सही एक से जड़ा statement सही वाले question इसके बाद में question जो अचानक से आपको गलत question हो जाता है जिसमें पूछा जाता है नहीं होना कथन और कारन वाले question तो ये इस type की questions का ratio 40% हो गया है यानि कि जब तक आप इस तरीके की questions को नहीं करोगे exam आप नहीं निकाल पाओगे ये तो हो गया कि paper आपका किस तरीके से पूछा जाता है अब आपको समझना है कि आपको करना क्या पड़ेगा देखो जिन लोगों ने RO का form इस पार डाला है वो पहले समझा कि RO में सबसे पहले तो आपको प्रिलिम्स का exam देना पड़ता है प्रिलिम्स के exam में आपके दो पेपर होते हैं एक एक मॉर्निंग वाली सिप्ट में और एक इवनिंग वाली सिप्ट में तो जो मॉर्निंग माली सिप्ट में एक्जाम होता है उसको बोलते हैं जी एस और 140 question उसमें पूछी जाते हैं और आपको second shift में हिंदी के 60 questions पूछी जाते हैं तो 140 और 60 यहां पर आप देख सकते हो 140 और 60 ऐसा माना जाता है पिछले 5 साल में जो RO का cutoff जा रहा है या PCS का cutoff जा रहा है उस इसाफ से अगर देखा जाए तो हमारा target होना चाहिए कि हम 140 में से 80 और 85 इसको 85 कर लो क्योंकि अब थोड़े से जादा candidate इस exam को देंगे और यहां पर हिंदी में लगबग 50 question अगर आप सही कर दो तो 135 से 140 question अगर आप सही कर पा रहे हो तो आपकी cutoff निकलने से कोई रोक नहीं सकता हाला कि यह चीज़ डिपेंड इस बात पर भी करती है कि अगर मालो paper कुछ ज़्यादा ही tough आ गया तो यह थोड़ा सा कम भी हो सकता है लेकिन जिस हिसाब का trend अभी तक चल रहा था उस हिसाब से 135 से 40 question दो हजार चौबिस के हिसाब से अगर आपके आ जाते हैं तो आप आसानी से इस cut-off को निकाल सकते हूँ ठीक है हिंदी में 50 question सही करना असान है लेकिन GS में 140 में से 85 question आप किस तरीके से सही करोगे वो मैं बताने वाला हूँ एक और चोटी सी चीज़ बता देता हूँ कि हमने जिस planning से इस हमने अपने कोर्स में पढ़ाया है उस planning के एसाब से 97 question हमने इस वार इस एक्जाम में फसाए थे अब आपने target समझ दिया अब यह समझो कि RO और ARO के एक्जाम में selection के लिए कितने number लाने होते हैं अगर पिछले साल का comparison करें तो पिछले साल में मैंने परसनली जो student से पूछा है जो select हुए है 127 number पर यानि कि ये 200 में से 127 number पर last select student पाया गया है ठीक है 127-135 number के बीच में पिछले साल का cutoff रहा था और mains का paper 400 number का आता है वहां पर cutoff 275-280 के बीच में लगती है यहां पर आप देख सकते हैं यह expected cutoff है general, OBC, female, schedule cost, schedule tribe सारी categories wise इसमें cutoff दे रखी है जिसकी जो category हो उस हिसाब से इसका screenshot लेकर देख सकता है अब यह समझो कि हम आपको किस तरीके से पढ़ाएंगे कि कम पढ़कर भी आप इस exam को पढ़ पाऊगे देखो selection लेने के लिए आपको basically चार चीजों की जरुत होती है सबसे पहले कि आपको direction लेस यानि कि आपको सही direction मिलनी चाहिए और guidance आपको बहुत बढ़िया मिलना चाहिए दूसरा कि जो भी coaching जो भी content हम आपको देंगे वो इतना जादा कम होगा कि ऐसा नहीं कि बहुत जादा content आपको पढ़ना पढ़े क्योंकि जादा content भी अकर आपको मिल जागा तो आप उसको पढ़कर selection नहीं ले सकते आप उसको पढ़ी नहीं पाऊगे तीसरा content ऐसा होना चाहिए कि जिसमें आपको हर चीज बहुत आसानी से याद हो जाए इसी बज़े से हम आपको सारी subjectों में जो चीज पढ़ाएंगे उसमें आपको photo भी दिखाते चलेंगे photo देखने से क्या होता है कि आप चीजों को बहुत जल्दी से याद कर लेते हो video देखते ही चीजे आपको याद हो जाते हैं और इस तरीके से जब आप पढ़ोगे तभी आप लंबे समय तक चीजों को mind पे रखबाओगे क्योंकि हमें कोई एक दो subject थोड़ी ना पढ़ना है हमको 10 से ज़्यादा subject पढ़ने पढ़ते हैं तो जब तक इस तरीके से नहीं पढ़ोगे आप चीजों को याद ही नहीं रखपाओगे अब तयारी करने का सबसे तयारी करने का एक तरीका तो यह हो सकता है कि आप जो इस exam का syllabus है GS का एक तरब से पढ़ना शुरू कर दो उस case में क्या होगा आपको यह नहीं मालूम होगा कि कौन से subject से कितने question पूछे जाते हैं तो हम क्या करेंगे आपको RO-RO के पिछले 5 साल के paper का analysis करेंगे कि कौन से subject से कितने question पूछे गएं यह सब research का काम है और यह research वही कर पाएगा जो 24 गंटे RO exam में लिपता है और हम लोग 24 गंटे RO exam को ही पढ़ाते हैं RO के लिए ही course बनाते हैं इसके लाबा चुकि पिछले 5 वरसों में RO का exam हर साल नहीं होता है तो हम लोग क्या करेंगे UP, PSC और RO का pattern बिल्कुल सेम होता है तो UP, PSC में पिछले 5 वरसों में कौन-कौन से subject ज़्यादा पूछे जा रहे हैं वो analysis करेंगे तो अगर आप 2024 वाले paper को उठा कर देखोगे तो current fs के 22 question geography के 15 question physics के 12 question quality से 10 question modern history से 10 UP, GK के 9 और इस तरीके से प्रस्न पूछे गए 2021 का analysis आप यहाँ पर देख सकते हैं इसी तरीके से UP, PSC में भी पिछले 5 वरसों में subject-wise analysis जो है वो हमने कर दिया अब यहाँ से हमें ये चीज़ सीखने को मिली कि सबसे ज़्यादा जो subject पूछा जाता है जैसे geography रफी देखो बार-बार दोनों साल सबसे ज़्यादा पूछा गया है तो जो subject सबसे ज़्यादा पूछा जाता है उसको हम सबसे last में नहीं पढ़ेंगे उसको हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे क्योंकि हमारे सरीर की energy सबसे पहले हम उन subjectों में देंगे जो exam में ज़्यादा पूछे जाते हैं और उसको ज़्यादा detail में पढ़ेंगे क्योंकि उससे ज़्यादा questions पूछे जाते हैं मानलोग कोई एक ऐसा subject है जिससे बहुत कम questions पूछे जाते हैं एक या दो लेकिन उसके लिए पढ़ना तो पूरा subject पढ़ेगा न और अगर आप ऐसे subject को पहले पढ़ लोगे तो आप जो main subject है वहाँ तक आते आते आपकी इच्छा पढ़ने की खतम हो जाएगी तो ये सब planning के साथ में आपको पढ़ाएंगे सबसे पहले वह subject जो exam में ज़्यादा पूछा जाता है और जो चीज exam में कम पूछी जाती है उसको हम लोग बाद में पढ़ेंगे इस तरीके से जब आप पढ़ोगे तो पहली बार में ही guarantee के साथ में कह सकता हूँ आप exam निकाल लोगे तो यह हो गई पूरी paper की analysis अब आपको आगे क्या करना है अब आजाती है पढ़ने की बारी analysis आपने कर ली analysis की बाद में जब आप subject को पढ़ना सुरू करोगे तो आप क्या करोगे जैसे मालो आपको सबसे पहले पढ़ना है history for example तो history की कौन-कौन सी best book है तो आप देखिए एक subject को जब आप पढ़ने चलोगे तो उसकी एक नहीं कई standard book आपको recommend करी जाएंगी अलग-अलग videos में आप देखोगे लोग आप से बोलेंगे की आपको NCRT पढ़नी पढ़ेगी Classics से लेकर 12 गे इसके लावा ancient history के लिए RS सर्मा एक अच्छी book आती है इसके लावा modern history पढ़ने के लिए spectrum और spectrum और ये विपिन चंदरा ये book recommend करी जाती है तो आप समझेए कि इस बार का जो आरो का paper आया है अगर आप उस paper को उठा कर देखोगे तो उस हिसाब से एक subject में कुछ चीजें इस book में अच्छी दे रखी है कुछ चीजें इस book में अच्छी दे रखी है और कुछ इस book में अच्छी दे रखी है तो आप एक ही subject की चार किताबें नहीं पढ़ सकते हो अगर आप पढ़ने की courses करोगे तो आपको दो-तीन साल लग जाएंगे इस exam को crack करने में. तो हमने क्या किया है कि हमने RO के paper को analysis करके उसमें जिस book से जो topic important है, RO के इसाब से उसको निकाल लिया. मालो यहां से कुछ चीजे निकाली, कुछ चीजे यहां से निकाली और कुछ चीजे यहां से निकाली. और हर जगह से हम अपने एक course को बनाने के लिए 6 किताबों को follow करते हैं और इन 6 किताबों से निचोड, हम एक निचोड इसका तयार करते हैं. तो आपको बताना चाहूंगा, जैसे मालो आप history अगर पढ़ोगे, तो हमने अपने batch में, हमारा batch इसलिए लोग ज़्यादा तर खरीते हैं, क्योंकि हमने अपने batch में क्या किया, कि class 6 से लेकर 12 तक की जो NCRT है, इसके जो topic ज़्यादा important है, उसका एक निचोड निकाला, ठी हमने history में ये books follow करी हैं, इस वज़े से आपको बताना है, Spectrum, Vipin Chandra, इनको इनका भी एक निचोड तयार किया, फिर आपकी जो नितिन सिंगानिया की book आती है, Art and Culture, उसका निचोड, R.S. Sharma से N.C.N. और Satish Chandra से Medieval History, इन सारी किताबों को, जिसको पढ़ने में सायद आपको 5 से 6 महीने लग जाएंगे, इसका हमने एक निचोड तयार किया, और उस निचोड को आपको दे दिया, तो जो चीज आप 5 से 6 महीने में एक subject को कर पा रहे थे, वो लगबग 20 से 25, हमारे एक subject में मुश्किल से 20 से 25 क्लास होती है, और एक क्लास मुश्किल से 30 से 35 मिनिट की होत 10 घंटे में आप हमारा एक पूरा subject इफिनिस कर सकते हो, तो 20 से 25 क्लास में हमने आपको 6 अलग अलग किताबों, 6 अलग अलग किताबों का निचोड आपको मिल गया, तो इससे क्या होता कि आप बहुत कम समय में, कम पढ़कर भी इस exam को पहली बार में निकाल दोगे, इसके लावा, और सुनिये, अब ये तो हो गई थियोरी, अगर आप केबल थियोरी थियोरी पढ़ोगे, तो भी आपका selection नहीं हो सकता, आपने जैसे कोई एक topic अभी पढ़ा, तो उसके तुरंत बाद उस topic के जितने भी questions है, वो अगर नहीं लगाए, तो भी आपका confidence नहीं आगा इस वज़े से हम जो भी topic आपको पढ़ाते चलेंगे, RO के 5 साल के question उसी topic के नीचे, UPPCS के भी 5 साल के question उसी topic के नीचे, और UPSC, इसको करो UPSC, UPSC के वो छोटे वाले questions जो की state वाले exam में repeat हो जाते हैं, जैसे question पूछा गया था, ECO Mark से आप क्या समझते हैं, तो ये ECO Mark वाल question पहले UPSC में पूछा गया था, फिर बाद में state exams में पूछा जाने लगा, तो इतनी कोसिस करके हमारा पूरा एक subject तयार होता है, ठीक है, अब यहाँ पर ये सब किताबें, इसी तरीके से हमारा जो geography का course है, वो 6 से 12 NCRT पर based है, साथी साथ में हमने महेंस कुमार बर्नवाल follow किया है, word geography के लिए CG Leon की book हमने follow करी है, माजित हुसैन से हमारा geography का content लिया गया है, और word geography के कुछ topic हमने माजित हुसैन से भी बनाए है, ठीक है, तो इन सभी किताबों को, या तो अब अलग-अलग purchase करके पढ़ें, या तो हमारा जो course इन सब किताबों का निचोड करके बना पूरी geography हमने finish कर दिये, यानि कि मात्र 15 गंटे, 15 गंटे, पूरे इंडिया में कोई भी ऐसा course आपको नहीं मिलेगा कि 15 गंटे में पूरी geography भी finish कर दिये, और साथी साथ में उसके 5 साल पुराने RO के, UPPCS के और UPSC के तीनों के questions भी करवा डालें, तो theory plus question दोनों जब एक ही स पढ़ोगे तब आपके पहली बार में एक्जाम निकल जाएगा, साथी साथ में इंडियन पॉलिटी के लिए NCRT और लक्षमी कांद को follow किया है, Economics and Social Development के लिए NCRT, रमेश सिंग, योजना और कुर्चेतर जैसी magazine को refer किया गया है, तो ये पूरी planning है जिससे आपको follow कर, अब आप लोग जो गलती करते हो, आपको नहीं करनी है, जैसे कि अगर आप एक तरफ से सब कुछ पढ़ना सुरू करते हो, खुझ से, किताबों से, ये गलत तरीका होता है, जो चीज जादा पूछी जाती है, जैसा कि मैंने बताया, वो चीज पढ़ोगे, ये बिल्कुल सही त तरीका होता है, अगर आप केवल कोस्तन लगाओगे, गटना चकर बकरा लगाना सुरू कर दोगे, तो वो भी गलत तरीका होता है, क्योंकि आप कॉंसेप्ट नहीं डबलप कर पाओगे, और अगर आप पेपर उठा कर देखोगे, तो आप ये पाओगे कि पेपर अब को नहीं निकाल पाऊगे, conceptual question आज कल exam में पूछे जाते हैं, और concept आपका तभी develop होगा, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, कि सबसे पहले तो किसी भी chapter की theory पढ़ो, और उस theory के साथ साथ में, जितने भी questions बन सकते हैं, वो सारे के सारे questions जब तक आप नहीं लगाऊँगे, त तक आपकी तयारी नहीं होगी, तो सबसे बेश्ट तरीका यही है, जो मैं आपको share कर रहा हूँ, कि तुरंद के तुरंद कोई topic पढ़ो, और उसके जितने भी questions है, वो लगा डालो, तब तो वो topic आपका तयार होगा, otherwise आप बटकते रहोगे, महनत बहुत करोगे, लेकिन exam आपका नहीं निकलेगा, हमने इस planning से जब पढ़ाया था, इसी planning से हमने 140 में से 97 question फसाए थे, अब एक चीज़ और समझना, आपको एक और tricky बात बदाता हूँ, जब आप इसको जानोगे, तो आप भी shocked हो जाओगे, देखो, अब इसमें क्या है, कि समझना मेरी बात को, कि जैसे मानलो, GS के 140 question पूछे गए, 140 question में से लगबग 70 question ऐसे होते हैं, जिनको आप पहले से ही predict कर सकते हो, यानि कि वो topic fix हैं बिलकुल, इनके जो topic हैं, वो बिलकुल fix हैं कि इन topic से वो questions आने हैं, और बचे हुए 70 question में क्या होता है, कि previous year question, previous year में जो questions पूछे गए हैं, वो question repeat नहीं हो गए, लेकिन वो question जिस topic से पूछे गए, वो topic repeat कर जाता है, तो यहां से मान के चलो, जैसे एक current gk की बात करो, तो current gk में हमने वो 75 ऐसे topic बना रखे हैं, जिनसे question बार बार repeat हो रहे हैं, और जहां से question पहले से पता है कि बार बार question उस topic से पूछा जा रहा है, तो उसको अब पहले पढ़ लो ना, उसको अलग से एक separate folder बना के आपको पढ़ाया गया है, तो जैसे कि आपको बताओ, ACN Games बार बार पूछा जाता है, elephant reserve report, forest report, national film award, noble prize 100% आना है, smart city award 100% आना है, tiger reserve, उत्तर प्रदेश बजट, केंदरी बजट, चंदरयान 3, यह 2024 वाले paper के ह हिसाब से मैंने list तयार करी थी, यहां से आप 24 वाला paper उठाके देख लो, एक एक question आपको match हो जाएगा, ठीक है, इसके बार में देखो, subject wise analysis भी हमने कर रखी है, कि हर एक subject में, अगर आपके पास में समय जादा नहीं है, तो सिर्फ इतना भी पढ़ लोगे, तो भी exam निकलन के chances बहुत जादा रहेंगे, यह वो सारे topic हैं, जैसे कि भारत की मिटियां, आप paper उठाके देख लो, पिछले 5 सालों में बार बार ये चीज़े repeat हुई है, म्रदा अपर्दन, भारत में करसी, खरीब की फसल, रभी की फसल, नकदी की फसल, भारत में तिलहन, दलहन, रेसम, बागानी फसले जूट, यहां से बिलकुल sure short है कि question exam में आना ही है, तो इसी तरीके से हमने सारे subjectों में ये चीज़ बना रखी है, कि जहां से question 100% आना है, इसी विज़े से आपका time बसता है, और कम समय में आप बढ़िया तयारी कर लेते हो, साथी साथ में इस batch में हम आपको एक और चीज़ दे रहे हैं, जिसको कहते हैं ब्रहमास्तर, इस ब्रहमास्तर में हम क्या करा रहे हैं, देखो 70-80 question तो हमने आपके वो topic करा दिये जो बार-बार repeat हो रहे है, अब ब्रहमास्तर में क्या है, देखो, क्या हो रहा है, कि आजकल लोग गटना चकर से पिछले 5 साल के, जो questions exam में पूछे गए हैं, वो questions नहीं करवा रहे हैं, हम वो question जिस topic से पूछा गया है, वो पूरा का पूरा topic ही पढ़ा दे रहे हैं, इस बज़े से वहां से question फसने के chances बहुत ज़्यादा हैं, जब इतनी तिकडम भिढ़ा कर मैंने पढ़ाया है, इसी बज़े से किसी को विश्वास ही नहीं होता कि 140 में से 97 question भी कोई coaching फसा सकती है, इतनी analysis करके अगर पढ़ाया जाएगा, तो question फसनात बिल्कुल तैह है, और ये कौन-कौन से topic हैं, पिछले 5 वर्सों में जो questions पूछे गए हैं, वो कौन-कौन से topic से पूछे गए हैं, और वो पूरे के पूर master में आपको करवा दिये, acid rain हो गया, lotic water bodies हो गया, in-situ, x-situ conservation, उत्तर प्रदेश की one संपदा हो गई, ramser sites हो गया, heritage sites हो गया, asok के सिलालेक, उर्जा के सुरोत, महा सागरों का सबसे गहरा बिंदू, ये वो सब topic हैं, जो पिछले 5 वर्सों में बार-बार पूछे गए हैं मैं आप से कहता हूँ, आप अगर पूरा course ना पढ़ो, केवल यही यही भी exam time में पढ़के चले जाओगे ना, आप विश्वास मानो cut-off के बिलकुल पास आजाओगे, मतलब केवल और केवल 15-20 दिन भी हमारे course से अगर आप पढ़ लोगे, तो cut-off निकालने के बिलकुल कर ही बाजाओगे, और जिसने पूरा course ले लिया वो तो guarantee के साथ कह सकता हूँ कि बड़े अराम से exam निकाल लेगा, चीक है? सबसे बड़ी खास बात यह है कि ऐसा नहीं कि हमने बहुत कोई भारी भर्गम बहुत बड़ा course दे दिया हो जिसको आप पढ़ना पाओ, इतना छोट कोर्स है कि हमारे जो सारे subject है, biology केवल 20 क्लास में खतम, modern history 22 क्लास में खतम, medieval history 18 lecture में finished, ancient 18, geography 30 क्लास में, polity 29 क्लास में, environment 12 क्लास में और UPG के 10 क्लास में और एके क्लास हमारी केवल 30 से 35 मिनट की क्लास होती है और एके question को photo दिखा कर समझाया गया है कि आपको जल्दी से याद भ मतलब है, 10 से 15 गंटे भी लगातार बैठ जाओ तो हमारा एक subject आप पूरा finish कर सकते हो, और उसी batch में, एकलावता ऐसा batch है पूरे इंडिया का, जिसमें theory प्लस question दोनों करवा दिया गया है, यानि कि अलग से ना तो आपको कोई theory वाली book purchase करनी है, और ना तो कोई question वाली book purchase कर जाते हैं, हमने सारे subject को topic wise पढ़ा है, 5 साल में क्या चीज़ पूछी जा रही है, उस trend के हिसाब से पढ़ा है, RO के 5 साल के questions करवा दिये हैं, UP PCS के 5 साल के questions करवा दिये हैं, और NCRT जैसी सभी standard किताबों के questions करवा दिये हैं, जब आप इस तरीके से पढ़ोगे, तो विश् आस मानो, इतनी analysis के साथ में आपको कोई पढ़ा नहीं सकता है, क्योंकि हम ऐसा कर पा रहे हैं, क्योंकि हम सिर्फ RO का ही पढ़ाते हैं, RO के लब हम कोई दूसरा exam पढ़ाते ही नहीं है, first attempt में आप हमारे इस exam को qualify कर लोगे, और आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, कि लगबग 125-127 नंबर जो cut-off जाती है, उससे कम से कम 20 नंबर जादा लेकर आओगे, हमारे जो student है, इस बार का जो paper cancel हुआ है, उसमें 150, 145, एक बच्चे के 161, इतने नंबर लेकर आ रहे हैं, क्योंकि 97 question अगर किसी coaching से फज़ आ हैं, तो सोचो कि कितना आसान हो जाएगा उ आप चाहें job करते हो, housewife हो, या फिर working हो, या फिर आप student हो, कोई भी case में आसानी से आप exam निकाल सकते हो, इस batch को पढ़ कर, जो जो तरीका मैंने आपको बताया, उसको अगर follow करोगे, तो पहली बार में ही exam आपका qualify हो जाएगा, हमारा batch लेने के लिए आप हमारे mobile application को download कर सक 72389-69297 और इसी तरीके को follow करके पहली बार में आप exam को निकाल लोगे